मित्रो आज मैं आपके लिए देनी के रासिफल लेकर आ रहा हूँ और यह रासिफल है मंगलवार 21 मैं 2024 तो चलिए आज के पंचा की बात करते हैं तो आज है त्रियो दसी तिथी सामके 4.47 तक तदुप्रान चतुरदितिति का आर्व हो जाएगा 10 नक्सतर सुबह के 5 बज़ कर 22 मिनित तक रहेगा उसके बाद स्वाति नक्सतर का आर्व होगा ब्रत तुहार में आज स्री नुसरी चतुरदितिति का ब्रत है गुलिक काल शुब समय दिन के 12 बजकर 17 से 2 बजे तक राहुकाल का अशुब समय दिन के 3 बजकर 43 से 5 बजकर 26 मिनिट तक इस समय में आप अच्छर निड़ने लेने से बच सकते हैं दिसासुल उतर है सुब खाद्य आज पूर है दोस्तों अगर यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरू किजिए और कमन बोक्स में जै गणपती दादा जरूरी है मित्रो आज के रासी फल की सरवात करें इससे पहले आज के ग्रहों की स्तीती पर नजड़ गालते हैं क्योंकि इन ग्रहों के आधार पर ही रासी पर की जानकारी मिलती है आज के दिन बोध ग्रह मेसरासी में रहेंगे, सुकरसुरिया, गुरु प्रसबरासी में रहेंगे, केतु कन्या में, चंद्रमा, तुला में, सनी कुंबरासी में, मंगल राहू, मिन रासी में रहने वाले हैं तो इन ग्रहों की स्तिती के आधार पर जानते हैं आज का रासिफल, तो चलिए सबसे पहले सुरू करते हैं मैस रासिका रासिफल आज नया कारिया सरू करने याने विस करने से पहले उचीत जानकारी ले योगा और मेडिटेशन को अपनी दिन चरिया का हिस्सा बनाए आपको अपने विवहार और दिन चरिया में आश्चरी जनक सुधार दिखेगा अपनी कारिया क्षमता और योग्यता पर विश्वास व्यवसाई धन की बात करें व्यस्तता की वज़से आप व्यवसाई में ज्यादा वक्त नहीं दे पाएंगे इसलिए कोई परिवर्तन करना उचित नहीं है नोकरी पेसा लोगों को किसी को अपने कार्यों की जानकरी न दे गोपनिय बना कर रखना जरूर है लव स्वास्ति के बात करते हैं आज परिवार से सम्मदित परिसानी आपसी विचार विमर से हल होगी गर के किसी सदस्य के विवाह को लेकर योजना बनेंगी तवचा समधी एलर्जी हो सकती है प्रमपरागत इलाज को महतवदे आग ये आज के दिन भाग्य साली रंग रहेगा ओरेंज और भाग्य साली अंखे साथ अब जानते हैं ब्रसबरा से भल गर में वरिष्ट सदस्य का असिरवाद और मार्ग दसन बना रहेगा कोई मांगलिक कार्ये की योदना बनेंगी और खुसी बरावातरन भी रहेगा खर्चे बढ़ेंगे लेकिन आई की स्थिति भी बहतर होने से दिकते नहीं होगी किसे के साथ व्यर्थ वाद विवाद की स्थिति में ने पड़े आज निवेश से बचे इसके लिए समय अनुकुल नहीं है विद्यार्थ्यों को अपनी पढ़ाई पर ज्यादा ज्यान देनी की जरूद है बात करते हैं दन व्यवसाई की तो आज व्यवसाई में कुछ दिकते हो सकती है अपने स्वभाव को सहज बना कर रहे है गुसे की वज़े से बनते काम बिगड़ सकते है सरकारी सेवारत व्यक्ति अपने कामों को बखो भी अंजाम देंगे जिसे अधिकारियों की बिज उनकी सरहना भाई होगी लव स्वास्ति की बात करते है पारिवारिक सदस्यों का सहयोग और एक दूसरी के लिए समरपन की भावना गड़ के वाताओं को खुशकाल बना कर रखेगी लव पार्टनर से मुलाकात की अउसर बनेंगे कभी-कभी नकारतमग विचार आज हावी हो सकते है मेडिटेशन करे और कुछ समय प्रक्रूति के साथ व्यतित करे आज के लिए भागी साले रंग रहेगा हरा भागी साले अंग होगा छे चांद है मिथुन रासिपल परिवर्तन शिल्ट ग्रहस्तिती बनी हुई है इस समय का दो रुप्योग करना आपकी कारीक शमता पर निर्बर है अपने महत्वपूर मुद्य पर अश्रमंजश किस्तिती में किसी नजदी की व्यक्ति के साथ सलाह मसवरा जरू करे विशेश निर्णे लेने से पहले सोच विचार अभुश्य करे दुसरों के व्यक्तिगत मामलों में उलजने से आपकी कुछ कारिया अधूरे रह सकते है विद्याजों को अपने किसी सब्जिक की समझ न होने से तनाव रहेगा व्यवसाई धन किस्तिती की बात करते है आज विवसाईक स्थल पर अपनी उपस्तिती रखे और स्टाप पर भी नजर रखना जरूरी है अपने महत उपन पेपर्स और फाइर्स को विवस्तित रखे उपिस में अधिकारियों के साथ उचित तालमिल बना कर रखने से आपको कोई अथोरिटी मिल सकती है चोटी मटी पारिवारिक बातों को नजर अंदाज करने से गर में उत्तम विवस्ता बनी रहेंगी किसी प्रिय मित्र से बात होगी जिससे मन प्रफुलित होगा समस्याओं को धेरियों और सांति से सुल जाए सादिक्स रुप से सकारत्मक बने रहने के लिए ध्यान और मेडिजन्स करें आज के दिन भाग्य साले रंग रहेगा बदा में और भाग्य साले अंख होगा पाज जानते हैं करकरासिफल आज कोई ऐसा काम हो सकता है जिसके आपने उमीद छोड़ देते किसी परिवारिक सदसिया या संतान उपलब्दी से घर में उस्सव का माहौल रहेगा किसी समा सुदार्ग का सानिदिया आपके अंदर सकारत्मक उर्जा उत्पन करेगा व्यवसाईक उत्ल पुथल और आर्थिक मंदी की वज़े से परिवार के सदस्यों के खर्चों में कटूती करनी पड़ेगी इस समय किसी पर भी ज़्यदा विश्वास हाने का कारण बन सकता है दन व्यवसाई की बात करे व्यवसाई में नए कारिये करने का रिश्करन ले या समय बहुत ही सावधारी से व्यतित करने का है पार्टनर सिब सम्मंदी व्यवसाई में कुछ ठोश निरने लेंगे नोकरी में आपके कायू की अधिकारियों द्वरा सरहना की जाएगी लव स्वास्ते की बात करते हैं पारिवारिक वातरों सुखद और खुश्णुमा रहेगा लेकिन प्रेम संबंधों की काराण गर में तनाव की स्थिती रह सकती है संतुलित अहर के साथ साथ वयायाम और योगा जैसी चीजों पर भी ध्यान देना होगा अपने स्वास्ते के लिए सजग रहे और स्वस्तर रहे आज के दिन भागीसाली रंग रहेगा लाल भागीसाली अंग रहेगा छे अब बात करते हैं सिह रासे फलके, प्रभावसरी और अनुभवी लोगों के साथ से मुलाकात की अउसर न चुके, क्योंकि ये संपर्क आपको नए अउसर प्रदान करेगा, अपना वर्चस्व बनाए रखने के लिए समय अनुकूल है, संपति सम्मदित कोई काम पूरा हो सक इसलिए सहथ तरीके से अपने कारियों को व्यवस्तित करते चले, बचों की गति विदियो पर कड़ी नज़र रखे, समय रहते उचित कदब उठाने से परिस्तितिया संबल जाएगी, आज व्यवसाय और धन की स्थितिति के बारे में जानते हैं, व्यवसाय में योधनाब तरीके से अपने कारियों को करते जाए, समय उपलब जियो वाला है, इसका सदिवियो करें, आएकिस तुरुत भी बढ़ेंगे, ओपिस में अपने सहयोग के साथ सम्मंदों में मदूरता रहेगी, प्रेम विवाह की छुड़ लोगों को सुच समाचार मिल सकते हैं, मौसम क अनुकुल है, आज सकारत्मक स्थितिया बनेगी, अपने अंदर छेपी प्रतिवा को पहचाने और उसका उप्योग करें, साथे इस समय बनाई गई योजनाई निकट भविश्य में सुब अउसर प्रदान करने वाली है, कभी-कभी आपका कुरोद और जल्दबाजी आपक करने की आवर्शकता है, आज कुछ न कुछ दिकते बने रहेंगी, आज रुकी हुए पेमेंट आने से आर्थिक परेशानिया हल होगी, नोकरी पैसा व्यक्तियों की तरेकी की योग बन रहे है, अधिकारियों से संब्मद बना कर जिवन में आगे बढ़े, किसी नजदे की इस्तिदार के साथ मिलना जुलना होगा, तनाव कम होगा, पारिवारिक नद्या रहेगी, आज लग पार्टनर के साथ संब्मदों में मदूर्था बढ़ेगी, बदलते मोसम में ला परवाहे बिलकुल न करे, समय पर अपना चेक अप करवाते रहे, सावधानी आपको दूरता आएगी, और पिछले कुछ समय से चल रही, नाकारतमक गलत फिम्या दूर होगी, मित्रो आज धन का लेंदिन सावधानी से करे, आज कुछ समय आर्थिक स्तिती सामानिया भी रहेगी, बावुकता की बजाए प्रेक्टिकल होकर अपने कार्यों को पूरा करे, कोई आरी लोगों से किसी भी प्रकार का व्यापारिक अनुबंद न करे, क्योंकि कोई धोखा हो सकता है, प्रेम जीवन और स्वास्ते की बात करे, तो आज पति पतनी आपसी ताल मेल से समश्यों का हल निकाल सकेंगे, गर का वातावर बहतर हो जाएगा, गलत प्रेम संबन से द दूसरों की सला की अपेक्षा अपने विचारों पर अधिक परोशा करें, इससे आपके कारिया बनेंगे, अगर आप अपने व्यवसाई स्थल के पास गर सम्मदी प्रोपर्टी देख रहे हैं, तो इस पर गंबेरता से विचार करें, ये प्रोपर्टी आपके लिए फलद पर पेनी नज़र रखे, इस समय अपने काम पर बहुत अधिक मेहनत करनी की आवश सकता है, नोकरी मिस्तान परिवर्तन की योग बने हुए है, ओपिस का माहोल तनावपूर्ण रहेगा, पारिबारिक वातर और खुशनुमा रहेगा, नजदी की व्यक्तियों के साथ मेल मि 4. धनु रासिफल व्यवसाई और लव की बात करते हैं, अपनी कार्य प्रणालिम में प्रवर्तन करें, इस समय अपने व्यवसाई के लिए और अधिक चिंतन करने की जरूद है, सरकारी सेवारत लोगों को पद्वनोती से सम्मधित सुष समाचार मिल सकता है, नामपतित जिवन में मदूरता रहेगी प्रेम समन्द में गलत फिम्यों की वज़े से दूरिया आ सकती है, वर्तमार मौसम में लापरवही करना उचित नहीं है, वातवन के अनुसार अपना आहर रखे, बाग्य साले रंग होगा पिला, बाग्य साले अंखे छे, मकर रासिभल, अनुभवी और खास लोग साबित होगा, व्यात की गति वीदियो और मोजमस्ती में अपना समय नष्ट न करे, अपने कारियों को प्राथि मिक्ता दे, किसी बाहरी व्यक के हस्तक से घर की व्यवस्ता बिगड़ सकती है, कुछ समय बच्चों के साथ भी बैतित करना जरूरी है, व्यवसाय धन की तित कारियम मिल सकता है, पारिवारी कवाता और सुकत और खुष्णुमा रहेगा, प्रेम प्रसंगों में नर्दी क्या बढ़ेगी, स्वास्तिया, गेश और ऐसे लिटी बढ़ सकती है, हलका और सुपाच्य बोजन और दिन चरिया व्यवस्तित रखे, आज के दिन बाग्य साल अंग होगा तीन, कुम रासिफन, आज कुछ समय समाच सिवी संस्ता या किसी धार्मिक स्तल पर जरूर व्यतित करे, इसे आपको सांती मिलेगी और मान सम्मान भी बढ़ेगा, रुके काम बन सकते हैं, उन पर अपना ध्यान के इंद्रित रखे, अपने बजट का ध्यान दे अभी लाग की अपक्सा बेकी संभावनाएं ज्यादा बन रही है, भाईों से किसी बात को लेकर कहा सूनी हो सकती है, गुसे और वादविवात की अपक्सा 37 से मामला निप्टाने की कोशिश करे, मार्केट में आप अपनी युग्यता और प्रतिबा के बल पर नई उपलब और सुकुन देने का काम करेगे, आप अपने कार्यों को और अधिक बहतर तरके से कर पाएंगे, गर के किसी सदस्य के स्वास्तियों को लेकर चिंता रहेगी, तुरंत इलाज करवाए, आज का भाग्य साली रंग है, जामूनी और भाग्य साली अंक रहेगा, नौ, मिन रास आज आपके उपर जिम्यदारियों का बोज रहेगा, पारिवारिक समस्याओ को आप से सामन जिस्से सुलजाने का परियास करे, नकारतमक बातों को अपने उपर हावी न होने दे, कोई काम बनते बनते बिगडबे सकता है, व्योसाई और धनकिश बात करते है, आज हो सकती है, पारिवारिक सर्दसियों के बीच उचित तालमेल और प्रेम बना रहेगा, प्रेम सम्मंदों को विवाह में परिणित होने के लिए परिवार में सलामस्वरा हो सकता है, स्वास्तियों ठीक रहेगा, अत्यादिक व्यस्तता के वज़े से थकार और कमजोरी रह सक है, बागी साली रंग है सफेज और बागी साली अंख है छे, तो मीत्रों यह था आज का देरिक रासिपल, कल का रासिपल जाने के लिए अब हम से जुड़े रहे, कल फिर मिलेंगे नई जानिया कारिया लेकर आपके रासिपल के साथ, जै गुरुदाद, जै गिन्नाद,